संख्याओं को जोड़ने के विभिन्न तरीकों को अच्छी तरह समझने के लिए Khan Academy के अभ्यास में से कुछ उदाहरणों को देखते हैं। उदाहरण के अनुसार किसी भी कार्यनीति का प्रयोग करके 78 में 9 को जमा कीजिए और इनमें से सभी सही विकल्पों को चुनिए। पहला विकल्प है 77 जमा 10। क्या यह सही है? तो 78 की जगह इन्होंने यहाँ एक संख्या कम 77 लिखी है और 9 की जगह एक संख्या ज़्यादा यानी कि 10 लिखी है। यह सही लग रहा है। अगर आप 78 में से एक घटा दें लेकिन 9 में एक जमा कर दें तो आपको इन दोनों का जोड़ बराबर ही मिलेगा, यानी कि ये 78 जमा 9 के बराबर ही होगा। तो ये सही है। और इसमें एक अच्छी बात यह है कि इस तरीके से जमा करना आसान है, क्योंकि आप 77 में 10 को जमा कर रहे हैं, यानी कि आपको बस दहाई के स्थान की संख्या को एक से बढ़ाना है। तो ये सतासी के बराबर हो जाएगा। ये इसे जमा करने से ज़्यादा आसान है। अब इसे देखते हैं। यहाँ ये सात और आठ को जमा कर रहे हैं। मैं इस दहाई के स्थान के सात को और पहले स्थान के आठ को क्यों जमा करूँगा? ये सात को यहाँ पहले स्थान पर ले रहे हैं, तो ये सही नहीं है। तो मैं सिर्फ़ ये पहला विकल्प ही चुनूँगा। चलिए कुछ और उदाहरण देखते हैं। किसी भी कार्यनीति का प्रयोग करके 35 में 15 को जमा कीजिए और इनमें से सभी सही विकल्पों को चुनिए। पहले विकल्प के अनुसार 35 में 5 जमा कीजिए और फिर उसमें 10 जमा कीजिए। तो इन्होंने 15 को 10 और 5 के हिस्सों में बांट दिया है, जो सही है क्योंकि 15 10 जमा 5 के बराबर होता है और ये उचित कार्यनीति है क्योंकि इससे हमें 40 मिलेगा और अगर हम इसमें 10 जमा करें तो हमें मिल जाएगा 50। तो ये विकल्प सही है। अब इस विकल्प को देखते हैं, 30 जमा 20, तो 35 की जगह यहाँ इन्होंने 30 लिखा है जो 35 से 5 कम है, और 15 की जगह 20 लिखा है जो 15 से 5 ज़्यादा है। तो ये भी सही है और इसे जमा करना भी सरल है क्योंकि 30 जमा 20 मतलब तीन दस जमा दो दस, जो हो जाएगा पांच दस यानी कि 50। तो इसे हल करना बहुत आसान था क्योंकि हमने 35 में से 5 घटाया और उसे 15 में जोड़ दिया, तो ये सही है। चलिए एक और उदाहरण कर लेते हैं। किसी भी कार्यनीति का प्रयोग करके बावन में इकतालीस को जमा कीजिए और इनमें से सभी सही विकल्पों को चुनिए। पहला विकल्प है 40 में बावन को जमा कीजिए और फिर उसमें एक को जमा कीजिए। तो 40 के लिए यहाँ इकतालीस में से एक घटाया है और बावन को वैसे ही रखा है और बाद में इनके जोड़ में एक को जमा किया है, तो ये इकतालीस जमा बावन के बराबर ही होगा। एक को हमने बाद में जमा किया है और इससे गणना सरल बन जाएगी।
क्योंकि 40 जमा बावन में केवल दहाई के स्थान की संख्याओं को जमा करने से बानवे मिल जाएगा और उसमें जमा एक हो जाएगा तिरानवे। अब इस विकल्प को देखते हैं। तैतालीस जमा पचास, इसमें इन्होंने इकतालीस में दो को जमा किया है और बावन में से दो घटाया है, तो ये सही लग रहा है। यहाँ पर दो से बढ़ाया और यहाँ पर दो से घटा दिया, इससे हमें बराबर उत्तर ही मिलेगा। और इस तरह से गणना करना सरल है, क्योंकि 50 जमा 43 में भी केवल दहाई के स्थान की संख्याओं को जमा करने से हमें तिरानवे मिल जाएगा।